इंडिया गडबंदन की बैठक खत्म हो गई है और गडबंदन के सभी सयोगी बैठक में शामल हुए करीब एक घंटे तक ये मिटिंग चली है ये स्वक्ती बड़ी खबर आपको हम बता रखे हैं कौन कौन मिटिंग में शामल हुआ ये भी जानकारी गडबंदन के सभी सयोगी दल मिटिंग में शामल रहे एक घंटे तक ये मिटिंग चली है इंडिया आलाइंस के जो कि खत्म हो गई मलिकर जुन खड़गी के घर पर ये बैठक होई गड़बंदन के सवी सयोगी बैठक में शामिल रहे इसमें अकरेश यादव भी थे आप तस्वीरी भी देख सकते हैं जहां इंडिया एलाइंस की मिटिंग में तजस्ट्वी आदव भी थे मलिक अरजुन खड़गी के घर पर ये मिटिंग कंड़क्ट की गए थी जो कि अब खत्म हो चुकी है और मोधी सरकार की गठन से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दे सूत्र बता रहे हैं नितीश कुमार ने तीन मंत्री पद मांगे हैं नितीश कुमार को रेल मंत्रा ले चाहिए सूत्र बता रहे हैं शिंदे गुटवी दो मंत्री पद मांग रहा है लोकसबा चुनाप के बाद अब सरकार बनाने के कावायद शुरू हो गई है दिल्ली में NDA की आज बड़ी बैठक हुई पिया मावास पर हुई इस बैठक में NDA में शामल पाटियां शामल हुई और NDA में शामल सभी दलों ने BGP धक्ष नड़ा को समर्थन पत्र सौपा और बैठक में पिया मोधी को NDA का नेता चुना गया वहीं राश्ट्रपती ने साथ जून को सभी NDA सांसेतों को बुलाया है सूत्रे बता रहे हैं कि नितिश कुमार को चाहिए रेल बंतरा ले